आज हम बनाएंगे सर्दियों की एक ख़ास गर्मा गर्म desertrecipe, जिसे हम बनाएंगे गाजर से। ये रेसिपी healthy भी होगी और यम्मी तो इतनी होगी कि सब उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो शुरू करते हैं बनाना आज की इस tasty रेसिपी को। गाजर की इस tasty desertrecipe को बनाने के लिए मैंने हाफ के जी गाजर ली है। गाजर को अच्छे से वॉश किया और इस प्रकार से पीसेस में कट कर लिया। अब लेंगे एक ग्राइंडर जार और सारे गाजर के इन पीसेस को ग्राइंडर जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। पीसने के लिए पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। और ये देखिए, इस प्रकार से हमने गाजर को पीस लेना है। पीसने के बाद इसे एक साइड में रखेंगे। फ्लेम पर एक पैन में थोड़ा सा पानी लेंगे और इसके बाद इसमें हम डालेंगे one and half full fat milk. जब भी मिल्क को बॉईल किया जाता है, इस तरीके से यदि पहले पानी डाल दिया जाए तो दूध तले से नहीं चिपकेगा। दूध को हमने पूरी तरह से उबालना है। दूध के उबालने के बाद इसमें हमने डालना है साबूदाना। ये हमने दो बड़े चम्मच साबूदाना लेना है, जिसे मैंने पाँच छः घंटे के लिए पहले से ही सोख करके रखा था। दूध में बॉईल आने के बाद इस साबूदाना को दूध में डाल देंगे। साबूदाना डालने से दूध में गाढ़ापन आएगा और दूध का जो टेक्सचर है वो भी क्रीमी होगा। साबूदाना डालने के बाद इसे एक बार दूध में अच्छे से मिक्स करेंगे। सच में ये desertrecipe बहुत ही tasty बनती है और इसे बनाने का मेरा तरीका बिल्कुल डिफरेंट है। लो फ्लेम पर इस साबूदाना को हम पंद्रह मिनट के लिए पकने देंगे। जब तक साबूदाना पकता है तब तक हम नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। फ्लेम पर एक पैन रखेंगे और इसमें हम लेंगे एक छोटा चम्मच देसी घी और इस देसी घी में एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे बादाम और एक बड़ा चम्मच हम डालेंगे काजू। इन दोनों को हम इस घी में फ्राई करेंगे। किसी भी डिश में यदि ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके डाला जाए तो उस रेसिपी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। कलर चेंज होने तक इन ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करेंगे और ये देखिए ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो चुके हैं। इन्हें हम एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी पैन में हमने फिर से लेना है एक बड़ा चम्मच देसी घी। देसी घी के मेल्ट होने पर इसमें हमने डाल देनी है पीसी हुई गाजर। सारी गाजर को इस घी में डाल देंगे और घी में डालकर इस गाजर को हम अच्छे से भूनेंगे। अब बात आती है कि ये कैसे पहचाना जाए कि गाजर भुन चुकी है। इसके लिए गाजर में एक खुशबू भी आने लगेगी और इसके साथ साथ इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा और दो से तीन मिनट में ही गाजर भुन जाती है। इस गाजर को हमने कंटिन्यू चलाते हुए लो फ्लेम पर भूनना है और यहाँ लगभग गाजर हमारी भून चुकी है। इसमें एक खुशबू भी आने लगी है और इसका कलर भी चेंज हो चुका है और यहाँ पर दूध भी गाढ़ा होना शुरू हो चुका है और साबूदाना भी काफ़ी अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें हम भुनी हुई गाजर को मिक्स करेंगे। सारी गाजर को इस दूध में हम डालेंगे और गाजर को दूध में अच्छे से मिक्स करेंगे। दूध में गाजर मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे केसर। केसर के सात से आठ धागे पहले ही मैंने दूध में सोख करके रखे थे। इस केसर के दूध को इसमें डालेंगे और मिक्स करेंगे। केसर डालने के बाद एक से दो मिनट तक कंटिन्यू चलाते हुए इस दूध को हम पकाएंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स और इसके साथ ही इसमें किशमिश भी डाल देंगे। डालने से पहले किशमिश को भी पानी में सोख करके रखेंगे। यहाँ पर मैंने काजू, बादाम और किशमिश का यूज़ किया है। आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग किसी भी ड्राई फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हैं। और डाला है मैंने एक बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर, जो इस खीर को देगा एक क्रीमी टेक्सचर। इस gajar ki kheer को हम लो फ्लेम पर गाढ़ा होने तक पकाएंगे। बीच-बीच में हम इसे चलाते भी रहेंगे ताकि ये नीचे से ना चिपके। सबसे लास्ट में इसमें मैंने डाला है कूटा हुआ गुड़ और इलायची पाउडर। गुड़ की जगह चीनी का भी यूज़ किया जा सकता है, लेकिन मैं इस रेसिपी को पूरी तरह से healthy बनाना चाहती हूँ, इसलिए मैंने गुड़ का यूज़ किया है। सच में यदि इस तरीके से खीर बनाएंगे तो ये खीर बहुत ही tasty बनेगी और सर्दियों के लिए तो ये खीर बहुत ही healthy रहती है। खीर बनने के बाद इसे गर्मा-गर्म सर्व कर सकते हैं। खीर हमारी लगभग रेडी हो चुकी है। फ्लेम को हम बंद कर देंगे।
किसी भी तरीके से इसे गर्मा गर्म सर्व किया जा सकता है। गाजर की इस खीर को आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखें, ये सभी को पसंद आएगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मिलेंगे मेरी नेक्स्ट वीडियो में एक नई किचन टिप्स और एक नई रेसिपी के साथ। Keep smiling, stay healthy.